हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है how to promote your YouTube channel. तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे Google Ads का यूज करके अपने YouTube Channel को प्रमोट कर सकते हो, और ये भी बताऊंगा कि आप कम से कम पैसों में ज्यादा से ज्यादा व्यूज कैसे लेकर आ सकते हो अपने यूट्यूब वीडियो पे। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो अब हम आ गए हैं मेरे लैपटॉप स्क्रीन में और यहाँ पर सबसे पहले आपको जाना है Google Ads टाइप करना है यहाँ पर गूगल पे, और उसके बाद आपको यहाँ पर रिजल्ट मिलेंगे जिसमें आपको ये वाला रिजल्ट ओपन करना है, get more customers with easy online advertising. तो गाइस आप इससे भी ओपन कर सकते हैं, अगर आप पहली बार अकाउंट बना रहे हैं तो इससे ओपन कर सकते हैं, इससे आपको टू थाउजेंड रुपीज़ का एड क्रेडिट भी मिलेगा, ठीक है। लेकिन फिलहाल के लिए हम यहाँ से ओपन करेंगे क्योंकि मेरा अकाउंट बहुत पुराना है। और उसके बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है। आपको पहले से ही अपने YouTube channel login करके रखना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर कर रखा है। मुझे जो वीडियो प्रमोट करना है वो वीडियो भी मैंने यहाँ पर ओपन कर रखा है, तो मेरा ऑलरेडी साइन इन है, तो इस तरीके इस वजह से मेरा जो Google Ads account है वो ऑटोमेटिकली साइन इन होकर सामने आ जाएगा। आपको हो सकता है आईडी पासवर्ड एंटर करना पड़े, क्योंकि अगर आपने अपना YouTube Channel यहाँ पे लॉगिन नहीं कर रखा होगा तो हो सकता है आपको आईडी पासवर्ड एंटर करना पड़े। और हम आ जाएंगे यहाँ पर कैंपेन के पेज पे। और गाइस इस पेज पर आप जब आओगे तो आपका पेज ऐसा दिखना जरूरी नहीं है, हो सकता है आपका पेज इस तरीके से दिखता हो। ये जो ऑप्शन आप यहाँ पर देख रहे हैं आपका पेज हो सकता है इस तरीके से दिख रहा हो, लेकिन मैंने होम पेज सेट कर रखा अपना कैंपेन पेज को, ठीक है। तो अब हम जाएंगे वापस कैंपेन पेज पे। और इसके अलावा अगर आपको पता नहीं है कि किस तरीके से अकाउंट बनाते हैं Google Ads पर, तो गाइस यहाँ पर एक वीडियो है, मैं आपको बता देता हूँ। आ, ये वाला वीडियो मेरे इस प्लेलिस्ट में आना है आपको, और ये वाला जो वीडियो है आपको इसको चला के देखना है, गूगल अकाउंट सेटअप, ठीक है। यहाँ पर आके आप सब सब चीज़ देख सकते हो। मैं आपको वापस दिखा देता हूँ कि मेरे प्लेलिस्ट, मेरा जो चैनल है उस चैनल के अंदर आपको प्लेलिस्ट में आना है और आपको ये वाला वीडियो देख लेना है। देख लोगे तो अकाउंट बन जाएगा और उसके बाद आप पहुंच जाओगे इस पेज पर, ठीक है। तो यहाँ से हम बनाएंगे अपना कैंपेन। तो गाइस कैंपेन बनाने के लिए यहाँ पर जो प्लस का आइकन है आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है न्यू कैंपेन पर, ठीक है। नॉर्मली लोग आपको बताते हैं कि आपको यहाँ पर क्रिएट ए कैंपेन टाइप, ये जो अवेलेबल कैंपेन टाइप, ये जो विदाउट गोल का एक कैंपेन बनाना है, लोग आपको यह सिखाते होंगे गाइस, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा प्रोडक्ट एंड ब्रांड कंसिडरेशन, ठीक है। ये सबसे बेस्ट तरीका होता है यूट्यूब पे ऐड चलाने का। और उसके बाद वीडियो में क्लिक करना है और यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर सबसे पहले ओपन हो चुका है, तो यहाँ पर लिखा हुआ हमारा goal product and brand consideration, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। और यहाँ पर सेकंड ऑप्शन है कैंपेन नेम। तो गाइस अब कैंपेन नेम सेट करते टाइम कुछ भी नाम रख सक-, सकते हो आप, लेकिन आपको याद रहे ऐसा नाम रखना। तो अभी जैसे मैं, अगर आप देखोगे मेरा जो वीडियो है वो ये वाला है, ठीक है। तो मुझे अभी क्या करना है कि इस वीडियो से रिलेटेड कुछ नाम रखना है। तो बेस्ट वेब होस्टिंग मेरे इसका टाइटल है, तो मैं इसे कॉपी कर लूंगा कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पर अपने इधर जहाँ पर नाम देना है यहाँ पर मैं उस नाम को दे दूंगा, ठीक है। मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया और यहाँ पर मैं टू नाम दूंगा क्योंकि पहले से इस नाम से कैंपेन मेरे पास है, ठीक है। ये मैं आपको सिखाने के लिए बना रहा हूँ, ठीक है। तो उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर नीचे सेकंड स्टेप में आना है आपको। आपको सीपीवी का यहाँ पर ऑप्शन मिलता है, वो इसलिए क्योंकि हमने product and brand consideration select किया है, तो आपको डायरेक्टली सीपीवी का ऑप्शन मिलेगा और यूट्यूब में सीपीवी का ही ऑप्शन होता है, ठीक है। और थर्ड ऑप्शन आता है हमारे पास कैंपेन टोटल। अब गाइस कैंपेन टोटल आप चाहो तो रख सकते हो, ठीक है। मैं आपको दूसरा ऑप्शन बताऊंगा। कैंपेन टोटल का मतलब ये है कि आप पूरा इस वीडियो पे, मतलब इस वीडियो पे आपको ऐड चलाना है और इस वीडियो पे आप कितने रुपए का ऐड चलाना चाहते हो मैक्सिमम, मतलब अपने लाइफ टाइम में आप कितना ऐड चलाना चाहते हो वो आपको यहाँ पे डिसाइड करना है, ठीक है। ये कैंपेन जैसे ही इतने रुपए का खर्च हो जाएगा ये कैंपेन रुक जाएगा। जैसे मान लो कि मैं खर्च करना चाहता हूँ तीन हजार रुपए इस वीडियो पे, ठीक है, तो तीन हजार रुपए हमें यहाँ पर लिख देना है। लिखना मतलब जैसे ही तीन हजार रुपए खत्म होंगे ये कैंपेन अपना ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा, ठीक है। या फिर दूसरा ऑप्शन, तीन हजार रुपये जब अपन सेट करते हैं तो हमें यहाँ पर भी एक डेट सेट करना पड़ता है। मान लो कि अगर आपने यहाँ पर एक डेट सेट कर लिया, जैसे इकतीस अक्टूबर है, ठीक है, तो इकतीस अक्टूबर के बाद ये कैंपेन अपने आप रुक जाएगा, या फिर तीन हजार रुपये अगर पहले खत्म हो जाते हैं तो उस टाइम पर ये कैंपेन रुक जाएगा। तो कई बार ऐसा होता है मेरे साथ कि इकतीस अक्टूबर निकल जाता है और मैं भूल जाता हूँ कि यार डेट चेंज करनी है, तो ऐसे में क्या कैंपेन बंद पड़ा रहता है, तो मुझे ये चीज़ अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं क्या करता हूँ डेली सेट कर देता हूँ, ठीक है। अब डेली में फ़ायदा ये होता है कि हम डेली के अंदर यहाँ पर पाँच सौ रुपये सेट कर सकते हैं और हमें यहाँ पर डेट सेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पर नन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर नन पे करके सेलेक्ट करके हम इसको छोड़ सकते हैं, ठीक है, बात खत्म हो जाएगी। तो अब इससे क्या होगा कि हर रोज जब तक मेरे अकाउंट में पैसा रहेगा तब तक ये कैंपेन चलता रहेगा, ठीक है। डेली के पाँच सौ रुपये जैसे ही खत्म होंगे उस दिन के लिए रुकेगा, अगले दिन वापस चालू हो जाएगा। तो हमेशा मैं क्या करता हूँ, मैं डेली सेट करता हूँ, ठीक है। अब आप पाँच सौ रुपये यहाँ पे सेट करते हो, इसका मतलब ये नहीं है कि दिन के आपके पाँच सौ रुपये खर्चे हो ही जाएंगे। अगर किसी दूसरे ने भी इसी टाइप की वीडियो पर अगर ऐड चलाया तो उसका भी थोड़ा बहुत रन होगा, ठीक है। कौन ज़्यादा पैसा देता है उस पर डिपेंड करता है। आप इसे चाहो तो सौ रुपये कर सकते हो, पचास रुपये कर सकते हो, तीस रुपये कर सकते हो, जो चाहे आप उसे कर सकते हो, ठीक है। मैं पाँच सौ रुपये सेट करूंगा और उसके बाद हम आएंगे सेकेंड ऑप्शन पे, नेटवर्क। तो गाइस सर्च रिजल्ट यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन होता है। मैं हमेशा सर्च रिजल्ट पे अपना ऐड चलाता हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि लोग सर्च करके आए और मेरा वीडियो देखें, ठीक है। लेकिन अगर आप चाहते हो आपके चैनल पे जल्दी जल्दी व्यूज आने चाहिए तो आप youtube videos को भी सेलेक्ट कर ले, लेकिन ये जो थर्ड ऑप्शन है ना, इसको कभी भी सेलेक्ट मत करना, कोई फायदा नहीं होता है। आपका थोड़े पैसों का नुकसान होगा, इसके अलावा कुछ भी फायदा नहीं होगा, लिटरली बता रहा हूँ, कुछ फायदा नहीं होने वाला है, ठीक है। तो आपको ये दोनों ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और youtube videos से भी आपको ऐसा नहीं है कि फायदा नहीं होता है। youtube videos का मतलब ये होता है कि दूसरों के वीडियो के अंदर स्किपेबल ऐड आ जाएंगे आपके, ठीक है, इसे कहते हैं।
ठीक है, तो ये चीज़ें दोनों आपको सेलेक्ट कर लेना है। और आपको मैं बताऊंगा यहाँ पर नीचे आके इस, अगर आप ये सेलेक्ट करते हो तो कुछ चीज़ें आपको करनी है, और अगर आप ये सेलेक्ट नहीं करते हो ना तो आपका बहुत सारा काम बच जाएगा। तो मैं बताऊंगा ये सेलेक्ट करते हो तो आपको क्या-क्या करना चाहिए। ठीक है, अब नीचे आ जाते हैं और कौन-कौन से देशों में आपको रखना है। तो गाइस यहाँ पर आप चाहो तो इंडिया सेट कर सकते हो, ठीक है, और इसके अलावा अगर आपको दूसरे देश भी चाहिए तो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे सेट करना है। ये तो मैंने ऑलरेडी सेट कर रखा है, यहाँ पे मैं इसको एक बार हटा देता हूँ और मैं आपको बताता हूँ शुरू से। अब जैसे हमने इंडिया का हटा दिया है तो अब हमें इंडिया वापस यहाँ पर लेना पड़ेगा, भूल मत जाना, आपको इंडिया लेना ही लेना है क्योंकि आप इंडिया से कर रहे होंगे तो। तीस, दूसरा आपको लेना है पाकिस्तान। अब पाकिस्तान का मतलब ये होता है कि पाकिस्तान में भी हिंदी लोगों को समझ में आती है, अगर आपका वीडियो हिंदी में है तो पाकिस्तान में आपको फायदा होगा। तीसरा बांग्लादेश, बांग्लादेश में भी आपको फायदा हो सकता है, ठीक है। और चौथा अगर आप लेना चाहते हो तो आप श्रीलंका या अफगानिस्तान, आप चाहो जो चाहे आप ले सकते हो, लेकिन ये जो तीन होते हैं ये सफिशिएंट होता है। और अफगानिस्तान भी आप ले लो क्योंकि समझ में आता है वहाँ के लोगों को भी, ठीक है। ये चारों ले लिया। अब इन चारों को लेने का क्या मतलब है, इंग्लिश में क्यों नहीं ले सकते हम? ले सकते हैं, लेकिन वहां पर हमको ज्यादा पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है। इन ये चारों जगह पर सीपीसी कम रहती है और ज्यादा व्यूज मिलते हैं, वो भी कम पैसों में मिलते हैं, ठीक है। ये एक रीजन रहता है। इसके अलावा नाइजीरिया वगैरह भी है जहाँ पे कम मिलता है, लेकिन वहां पर लोग हिंदी नहीं समझते, इसलिए अपन उसको नहीं ले रहे, ठीक है। अब नीचे आ जाते हैं, लैंग्वेजेस, ऑल लैंग्वेजेस रखना पे इन्वेंट्री टाइप, ये सारी चीज़ें हमें नहीं करनी है। और उसके बाद एडिशनल सेटिंग में हमें कुछ चीज़ें पूछी जाती है, यहाँ पर कन्वर्जन को हमें छेड़ना नहीं है। और डिवाइसेस, अब गाइस डिवाइसेस में तो यहाँ पर टीवी, कंप्यूटर, ये सारी चीज़ें हैं, तो आपको ऐसा ही रहने देना। अगर आप चाहो तो आपको आप यूं चाहते हो कि यार टीवी नहीं चाहिए मुझे, ठीक है, तो टीवी के अंदर आपके एड्स कभी शो नहीं होंगे अगर आप इसको हटा दोगे तो। चेक रखोगे तो शो होंगे, हटा दोगे तो शो नहीं होंगे, ठीक है। हम इसको बंद कर देंगे। फ्रीक्वेंसी कैपिंग, अब गाइस इसका मतलब क्या होता है? अब यहाँ पे फ्रीक्वेंसी कैपिंग का मतलब ये होता है कि पर डे आपको कितने बार आपका ऐड दिखाना चाहिए, ठीक है, एक बंदे को। Limit how many times that ad um, that ads in the campaign can get a view or transaction from the same user. एक बंदे को कितनी बार दिखाना चाहिए, ये फर्स्ट वाला जो आप देख रहे हो वो है एक बंदे को कितनी बार दिखाना चाहिए, तो मैं कहूंगा कि तीन बार दिखाना चाहिए एक दिन में। और उस बंदे को अगर वो बंदा क्लिक करता है तो व्यू कितनी बार काउंट करना चाहिए, तो मैं कहता हूं कि भाई एक ही बार काउंट होना चाहिए एक वीक में, ठीक है। हो सकता है वो बंदा हर दिन मेरे वीडियो को चला दे और इस मेरे पैसे कटते रहेंगे, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि एक वीक में वो बंदा मेरे वीडियो को सिर्फ भले कितनी बार भी देखे, लेकिन मेरा पैसा सिर्फ एक बार कटना चाहिए। तो ये चीज़ मैंने यहाँ पे सेट कर दी। ये होता है दिखाना, ये होता है व्यू मिलना, ठीक है। ये दोनों चीज़ें आपको अच्छे से समझना है और इसको सेट करके आपको इसको हट बंद कर देना है। और उसके बाद शेड्यूल ऑल डे, तो गाइस मैं आपको सजेस्ट करूंगा शेड्यूल ऑल डे का ही आपको रखना है, ठीक है। और इसके अलावा नीचे अब ad group name, ad group name भी आप कुछ भी रख सकते हो। जैसे मैंने हमने हम सबसे ऊपर हमने कैंपेन का नाम रखा था, वैसे ही आपको कोई भी नाम, ये देखिए कैंपेन का नाम था, तो अब हम क्या करेंगे इसमें सिर्फ ये कॉपी कर लेंगे, सिर्फ इतना था, और हम एड ग्रुप का नाम रखेंगे। ये सिर्फ हमारे याद रखने के लिए होता है। वेब होस्टिंग टू, ठीक है। अब जेंडर, अब गाइस मेरा जो टॉपिक है ये वाला वेब होस्टिंग का, नॉर्मल केसेस में ये सिर्फ वेब होस्टिंग वगैरह परचेस करने का काम लड़के ही करते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर फीमेल हटा दूंगा और अननोन भी मैं हटा दूंगा। मुझे पता है लड़के ही ज़्यादातर ये चीज़ें करते हैं, तो ये और 65 के ऊपर के लोगों को ऐड दिखाने का कोई मतलब है नहीं, क्योंकि वो होस्टिंग लेने के चांस उनके बहुत कम रहते हैं। तो मैं ये सारी चीज़ें सेलेक्ट करूँगा। ज़्यादातर तो 55 से 64 की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन मैं रख लूँगा एक बार, क्योंकि हो सकता है, चांसेस है। और हाउस होल्ड इनकम वगैरह तो चलो ठीक है, रहना तो इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है वैसे भी, आ, क्योंकि हम अगर मान लो कि लोअर 50 को हटा भी देते हैं तो हो सकता है लोअर 50 में भी कोई लोग ऐसे हो जो खरीदना चाहते हो, कुछ सीखना चाहते हो, तो उनको भी दिखना चाहिए ऐड, ठीक है। तो अब ऑडियंस गाइस, मैंने आपको बोला था कि अगर आप YouTube वीडियो सेट करते हो तो आपको कुछ चीज़ें और भी सेट करनी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर मैंने YouTube videos लिया था तो उससे कुछ और भी चीज़, तो यहाँ पर हमें ऑडियंस सेट करने का ऑप्शन मिलता है। अब ऑडियंस क्या होती है, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ वेब होस्टिंग, ठीक है, वेब होस्टिंग मैं यहाँ पर टाइप कर लूँगा क्योंकि मेरा जो वीडियो है वेब होस्टिंग से रिलेटेड है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर वेब होस्टिंग टाइप कर लूँगा सर्च में, ऑडियंस के अंदर यहाँ पे आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद अभी आप देखो वेब होस्टिंग का ऑप्शन मुझे यहाँ मिल रहा है, ओके, और डोमेन रजिस्ट्रेशन मिल रहा है, होस्टेड और डाटा एंड क्लाउड स्टोरेज मिल रहा है, वेब डिजाइन एंड डेवलपमेंट मिल रहा है, ईमेल मार्केटिंग नहीं, ईमेल मार्केटिंग नहीं, वेब सर्विसेज मिल रहा है, ठीक है। S E O S S M M में नहीं आता है हमारा, आ, थोड़ा बहुत आ सकता है लेकिन इतना रेलिवेंट टॉपिक नहीं रहेगा ये हमारे लिए, ठीक है। तो बस ख़त्म, ये हमने सेलेक्ट कर लिया ऑडियंस। अब इसके अलावा एक और चीज़ भी होती है यहाँ पर जो मैं अगर आपको बताऊँ तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, रीमार्केटिंग। गाइस ये आपको सर्च में हमने सर्च करके ये सारी चीज़ें ले ली। अब आपको करना है ब्राउज में। ब्राउज में आने के बाद आपको ये ऑप्शन मिल रहा है रीमार्केटिंग एंड सिमिलर ऑडियंस। अब गाइस इसका क्या मतलब है, ये एक बहुत अच्छी चीज़ होती है। अगर आपके वीडियोस को आज तक जिन लोगों ने देखा है और सब्सक्राइब नहीं किया है ना, उन लोगों के सामने आपको इस ऐड को भेजना है, तब जाके रीमार्केटिंग का काम यूज होता है। अब ये देखिए, मैंने जब ऐसा किया तो 15 दिन का ऑडियंस पूछ रहा है, 45 डे DMarketing Wall ऑडियंस, ठीक है। मेरा जो ऑडियंस है वो 1,40,000 तक है, जो पिछले 30 दिनों में मेरे वीडियो को जिन्होंने देखा है, ठीक है। और यहाँ पर भी है मेरे पास 1 लाख से अस्सी हज़ार तक मेरे पास ऑडियंस है। तो इन लोगों को मैं चाहूँ तो अपना ऐड दिखा सकता हूँ, लेकिन आपके केस में ये सब यहाँ पर शो नहीं होगा। वो इसलिए क्योंकि आपने अभी तक ये दोनों चीजें करनी रखी होगी, इसलिए सबसे पहले आप ये वाला वीडियो देखना है एक बार, ठीक है। इसमें how to link YouTube channel to Google ads, Google ads के साथ अपने YouTube Channel को कैसे लिंक करना है, एक बार आपको लिंक करना पड़ेगा। और उसके बाद जो चीजें मैंने इस वीडियो में बताई है, ये ब्लू कलर का जो वीडियो है, इसमें जो चीजें मैंने बताई है वो भी आप एक बार देख लेना। वो करने के बाद 10-15 दिन आपको वेट करना है, उसके बाद आप देखना आपके पास भी ये सारी ऑडियंस यहाँ पर जमा हो जाएगी। फिर आप इनमें से जो चाहे वो सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं सेलेक्ट कर लूंगा अपने 45 डेज वाला और 60 डेज वाला मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लूंगा, ठीक है। तो हमारा काम हो गया, ऑडियंस वाला कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब हम आ जाएंगे keywords में। गाइस keywords का केस तो आपको किसी भी हालत में कीवर्ड डालने हैं, क्योंकि भले ही आपने youtube videos यहाँ पर सेलेक्ट किया हो तब भी आपको कीवर्ड डालने हैं, नहीं किया हो जैसे भी मैंने हटा दिया तब भी आपको कीवर्ड डालने हैं, क्योंकि कीवर्ड से ही ये फर्स्ट वाला काम चेक करेगा। अगर आप कीवर्ड नहीं डालोगे तो यूट्यूब सर्च रिजल्ट वाला काम ही नहीं करेगा। तो आपको हर केस में कीवर्ड तो डालना ही डालना है, ठीक है। उसका भी तरीका मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अभी हम इसको वापस चालू कर देते हैं। अब हम आ जाते हैं हमारे कीवर्ड वाले ऑप्शन में। तो गाइस कीवर्ड डालने के लिए मैंने यहाँ पर ऑलरेडी keywords निकाल रखा है, ठीक है। अब कैसे निकालते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। पहले हम एक बार एंटर कर देते हैं, मुझे एक और चीज़ आपको समझानी है इसलिए मैं ये चीज़ कर रहा हूँ, ठीक है। इस पूरे कीवर्ड को मैं सेलेक्ट कर लूँगा यहाँ पर लास्ट तक, इसको कॉपी कर लूँगा, ठीक है। कॉपी करने के बाद हम यहाँ आएंगे और इस कीवर्ड को यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। सारे keywords हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिए, ठीक है। यहाँ पर सारे कीवर्ड डाल दिए। अब देखिए ये चीज़ दिखानी थी मुझे आपको, ये किसी ने आपको बताया नहीं होगा। आजकल क्या है ना, एस्टिमेटेड इतना इजीली बताता नहीं है, ठीक है। ये सारे कीवर्ड जब तक आप हटा नहीं देते हो ना, ये वाला कीवर्ड है हमारे इस कीवर्ड लिस्ट के अंदर कहीं ना कहीं ये वाला कीवर्ड होगा, तो जब तक आप इस कीवर्ड को इस लिस्ट में से हटा नहीं दोगे इन सारे कीवर्ड, तब तक आपको एस्टिमेट्स यहाँ पर शो नहीं करेगा। तो कैसे हटाना है मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ। मैंने ऑलरेडी हटा रखा है, मैं आपको वो बताऊंगा, लेकिन आपको कैसे हटाना है वो बता देता हूँ। सबसे पहले क्या करना है, इसको यूँ सेलेक्ट कर लेना, कंट्रोल सी दबाना, मतलब इसको पहले कॉपी कर लेना, उसके बाद अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल एफ को प्रेस करना साथ में, तब आपको ऊपर एक ये ऑप्शन खुलेगा यहाँ पर, और इधर आपको लाके उसको पेस्ट कर देना है। कंट्रोल we से इसको पेस्ट कर देना आप, तो आपको ये देखिए लिस्ट में ये मिल गया कीवर्ड। अब आप इसको जैसे ही हटा दोगे तो यहाँ से ये चीज़ भी हट जाएगी, ठीक है। अब आपको दूसरा कीवर्ड लेना है, वही चीज़ आपको रिपीट करनी है। ये देखिए बेस्ट वेब होस्टिंग इंडिया, ये हटाया और यहाँ पर लाके हम इसको पेस्ट कर देंगे। तो अब हमें यहाँ पर आके ढूंढना है, येलो कलर में यहाँ पर हाईलाइट हो चुका होगा वो कीवर्ड, ये देखिए ये रहा, ऑरेंज कलर में हाईलाइट हुआ है। तो आपको इस कीवर्ड को वापस हटा देना है, तो मैंने हटा, तो इस, इस तरीके से आपको सारे कीवर्ड हटाने हैं। मैं अभी सारे नहीं हटाऊंगा, मेरे पास ऑलरेडी हटे हुए पड़े हुए हैं, ठीक है। ये रहा मेरा जो कीवर्ड है, यहाँ सारे हटे हुए पड़े हुए हैं मुझे, तो मैं डायरेक्टली यहाँ से इसको कॉपी कर लूँगा और यहाँ पर लाके इसको मैं पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो अब ये सारे जो राइट साइड में जितने भी कीवर्ड आपको दिख रहे हैं ये सारे ऑटोमेटिकली हट जाएंगे। ये देखिए हट गए, मैंने सारे पहले से हटा रखे थे, ठीक है। अब वो प्रॉब्लम आ नहीं रही है हमें। अब नीचे टॉपिक्स, अब आपको टॉपिक्स भी सेलेक्ट करने होंगे, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर फिर से वही, अब क्यों करने पड़ रहे हैं वही बात फिर से कि आपने ये यूट्यूब वीडियो सेलेक्ट कर रखा है, तो इस वजह से आपको टॉपिक भी यहाँ पर सेलेक्ट करने पड़ेंगे। तो मैं यहाँ पर देख लूँगा अगर मेरे टॉपिक से रिलेटेड कुछ है कि नहीं है। तो यहाँ पर मुझे अभी फ़िलहाल अभी तक तो मुझे कुछ मिला नहीं मेरे टॉपिक से, ओके मिल गया। तो web hosting, domain registration, web hosting, web cloud, cloud storage, ये सारा सब कुछ मेरे इसके अंदर आता है, ठीक है। तो मैंने ये टॉपिक्स भी सेलेक्ट कर लिए।
ओके, तो आपको भी इस तरीके से अपना वहां पे टाइप करना और हाँ ब्लॉगिंग भी आएगा मेरे केस में। प्लेसमेंट, प्लेसमेंट का अभी मैं आपको इसमें बताऊंगा नहीं, क्योंकि प्लेसमेंट के लिए मैंने एक बहुत अच्छा सा वीडियो बनाया है एकदम डिटेल में, क्योंकि वो थोड़ा डिटेल में बताना पड़ेगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ये वाला वीडियो आप देख सकते हैं, मेरे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, how to run ads without using keywords, Google ads placement targeting. पूरा प्लेसमेंट टारगेटिंग मैंने बहुत अच्छे से बता रखा है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आके आप उसको बहुत अच्छे से समझ सकते हो। और इस इन सारे वीडियो जो जो चीजें आपको देखने को मैंने बोला उन सभी वीडियोस का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, ये चीज भी हो गई। और अब बिडिंग, सबसे इंपॉर्टेंट चीज अब आ रही है एक बिडिंग, कि आप एक व्यू के लिए कितना देना चाहते हो, ठीक है। अब मैं आपको सजेस्ट करूंगा थर्टी पैसे से शुरू करना, इससे कम में कभी भी शुरू मत करना, नहीं तो आपका ऐड चलना ही शुरू नहीं होगा, ठीक है। तो अब ये थर्टी परसेंट, अब मान लो कि कोई अच्छा कीवर्ड आ गया तो आप उस थर्टी परसेंट का टेन परसेंट और बढ़ा के आप दे सकते हो, मतलब आप इसका मतलब तीन पैसे और आप एक्स्ट्रा दे सकते हो, ऐसा कर सकते हैं। आप इसे नहीं रखना चाहो तो आप छोड़ भी सकते हो, लेकिन अगर मान लो कि बहुत अच्छा सा कीवर्ड आया और उसको चलने के लिए थर्टी पैसे नहीं थर्टी थ्री पैसे चाहिए, तो ऐसे में टेन परसेंट और अगर आप दे देते हो तो वो उस कीवर्ड पे आपका वीडियो शो होगा और उस पर व्यू भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से ये चीज़ काम करती है। अब आपको यहाँ पे अपने वीडियो का यूआरएल डालना है, तो आपके Youtube Channel पे आ जाना, वीडियो का लिंक ये रहा, तो हमें इसको यहाँ पे कॉपी वीडियो लिंक पे क्लिक करना है, तो ये हो जाएगा कॉपी, और यहाँ पर आके हम इसको राइट क्लिक करेंगे और इधर पेस्ट पे क्लिक कर देंगे। तो गाइस आगे हमारा वीडियो यहाँ पर, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपको स्किपेबल इंस्ट्रीम चाहिए कि वीडियो डिस्कवरी ऐड चाहिए, आपको यहाँ पर रखना है स्किपेबल इंस्ट्रीम, क्योंकि आपने यहाँ पर ऊपर सेलेक्ट कर रखा था वीडियो Youtube videos. अगर आपको यहाँ से व्यूज चाहिए तो आपको किसी भी हालत में यहाँ पर स्किपेबल इंस्ट्रीम रखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो आप इसको स्किपेबल इंस्ट्रीम रख दें, और अगर आपने सिर्फ कीवर्ड का रखा है तो आपको यहाँ पर वीडियो डिस्कवरी एड सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर वीडियो डिस्कवरी एड की जगह स्किपेबल रखूंगा क्योंकि मैंने वहां पर ऐसा किया है, ठीक है। आ, तो अब देखते हैं हेडलाइंस के अंदर आपको हेडलाइन लिखनी है। हेडलाइन के अंदर एक बात ध्यान रखना गाइस, कभी भी ब्रांड का नेम आपको नहीं लिखना है, ठीक है। तो मैं लिखूंगा best cheap web hosting service, ठीक है, ये लिख दिया मैंने यहाँ पर। आ, और दूसरा चीप वेब होस्टिंग। और गाइस मैंने यहाँ पर एक गलती कर दी, आपको कभी भी ये करना नहीं है। सबका जो फर्स्ट लेटर है आप उसको स्मॉल रखना, क्योंकि टाइटल जितना छोटा होगा उतना सही रहता है गूगल के लिए, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है हमें, ठीक है। आ, पहला लेटर आपको बड़ा जरूर रखना है, लेकिन उसके बाद का नहीं रखना है, ठीक है। और अब लास्ट में आप लिख सकते हो सब्सक्राइब फॉर मोर, ओके, ये आप कर सकते हो, क्योंकि आपको अल्टीमेटली सब्सक्राइबर्स भी चाहिए, तो इसलिए आप ये लिख सकते हो। और लास्ट में आप लिख दो होस्टिंग टू, ये नाम आपको होस्टिंग टू नहीं रखना है, कुछ भी नाम यहाँ पे रख सकते हो आप, जिस नाम से पहचान पाओ उस नाम को आपको रखना है। अब देखिए एस्टिमेशन की जब मैंने बात की थी, अगर आप पॉइंट थ्री ज़ीरो रखते हो, जैसे कि यहाँ पे मैंने पॉइंट थ्री ज़ीरो रखा है, तो उस हिसाब से आपको दिन के जो व्यूज मिलेंगे ट्वेंटी से टू नाइन्टी मिलेंगे, ठीक है। ये डिपेंड करता है हमारे बजट और हमारे से। अगर मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा दूं, अगर मैं इसको एक रुपये कर दूं, ठीक है, तो ये यहाँ पर ज़्यादा होगा, ठीक है। अब 630 से साढ़े चार हज़ार व्यू तक मिलेंगे, ठीक है, ये चीज़ है। अब अगर मैं इस चीज़ को वापस थर्टी कर दूं, ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं इतना डिटेल में इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि ये सब आपको समझना जरूरी है। ऐड चलाने के लिए इतना सब कुछ समझने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये सब अगर आपको देखना है तो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर आप स्किपेबल इंस्ट्रीम ऐड कर देते हो तो आपके लिए ये एस्टिमेशन का सारा ऑप्शन यहाँ से हट जाता है और जितना आपको वहाँ बताया गया था उससे भी ज़्यादा आपको यहाँ पर मिलेगा। अब आपको फाइनल यू, अगर जब आप मान लो कि स्किपेबल इंस्ट्रीम रखते हो तो आपको यहाँ पर एक फाइनल यूआरएल भी रखना पड़ेगा, H T T P S select करके इस यूआरएल को आपको यहाँ से पेस्ट कर, कॉपी कर लेना है वापस, और ये आपको यहाँ पर लाके इसको पेस्ट कर देना है, ठीक है। डिस्प्ले यूआरएल आपका ये रहेगा, आप डिस्प्ले यूआरएल को चाहो तो चेंज कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन मैं यही रहने दूंगा और हमारा ये काम हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम पूरा ऐड क्रिएट कर सकते हैं। ऐड क्रिएट करने के बाद मैं वापस इसको डिस्कवरी पे ही कर दूंगा और अब क्या करेंगे, हम क्रिएट कैंपेन पे क्लिक कर देंगे। अगर कोई भी एरर होगा हमारे कैंपेन में कहीं पर भी तो अभी ये बता देगा हमें, और अगर कोई एरर नहीं होगा तो ये हमें नेक्स्ट पेज पे ले जाएगा। तो गाइस कोई भी एरर नहीं था हमारे में, ये बहुत सालों से कर रहा हूँ, बाकी नहीं तो एरर आ जाती है नॉर्मल केसेस में, ठीक है। कंटिन्यू टू कैंपेन पे हम क्लिक कर देंगे और हमारा कैंपेन हो जाएगा रेडी। ये देखिए आप अपना एड ग्रुप देख सकते हो और वापस हम आ जाएंगे कैंपेन पेज पे। उसके लिए आपको क्लिक करना है Google Ads पे और हम आ जाएंगे यहाँ पे कैंपेन पेज पे और यहाँ पर आप नीचे आ जाइए, ये देखिए हमारा कैंपेन यहाँ पर है। अब ये अप्रूव नहीं हुआ, ये अभी अंडर रिव्यू चल रहा है। तो अप्रूव हुआ कि नहीं हुआ ये कैसे देखते हैं वही बता देता हूँ आपको। क्लिक करना है यहाँ पे बेस्ट वेब होस्टिंग पे, अंदर जाना है वेब होस्टिंग टू पे और यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारा वीडियो सामने लिखा हुआ है अंडर रिव्यू, ओके, ये हो लिखा हुआ आता है अप्रूव्ड, ठीक है। ये अप्रूव्ड कैसे लिखा हुआ था मैं आपको दिखा देता हूँ, तब ही ये अप्रूव्ड होता है। देखिए मेरा जो पहले वाला कैंपेन है वो दिखा देता हूँ मैं आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं सामने अप्रूव्ड लिखा हुआ आ रहा है। जब तक ऐसा अप्रूव्ड लिखा हुआ नहीं आता तब तक आपका वीडियो जो ऐड है वो नहीं चलेगा, ठीक है। तो तब तक आपको टेंशन नहीं लेनी है। एक बार अप्रूव लिखा हुआ आ जाए फिर भी नहीं चलता है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है कि हमारा जो अभी लेटेस्ट कैंपेन है उसी पे आता हूं मैं, इस पे क्लिक करना। यहाँ पर सामने आपको लिख रहा है पॉइंट थ्री जीरो, आप इसको बढ़ा देना पॉइंट फोर जीरो, ठीक है, और इसको सेव कर देना। अब इससे क्या होगा, आपको जो हर व्यू पे जो पैसे ज़्यादा से ज़्यादा आपको चालीस पैसे लगेंगे, उससे ज़्यादा नहीं लगेंगे। अब गाइस इसको यूं मत लेना कि यार बहुत महंगा हो गया। मैं बताता हूँ इसमें महंगा जो हुआ है उसको कम कैसे करते हैं, उसका तरीका भी है, वो मैं अब आपको बताता हूँ। सबसे पहले क्या करना, आपको फिर से स्टार्टिंग से बता रहा हूँ। ये देखिए अपना जो नया कैंपेन है उसके अंदर जाना है आपको, ठीक है, और इस पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद जैसे ही आप एड ग्रुप वाले पेज पे आते हो, ये देख रहे हो आप यहाँ पे एड ग्रुप, तो लेफ्ट साइड में आना आप keywords पे, ठीक है। keywords पे आते ही ये देखिए यहाँ पर आपको अपने सारे कीवर्ड दिख रहे हैं। अब जैसे कि मान लीजिए कि मेरे यहाँ पर है चीप वेब होस्टिंग, मैं चाहता हूँ कि इस कीवर्ड पे तो मुझे व्यू मिलना ही चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, इसको पॉइंट फाइव जीरो कर दूंगा, थोड़ा बढ़ा दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर तो मुझे पॉइंट फाइव जीरो तक व्यू मिल जाएगा। अब नीचे आएगा वेब होस्टिंग, ठीक है, फ्री वेब होस्टिंग। गाइस मेरा जो वीडियो है वो फ्री वेब होस्टिंग पर नहीं है, तो ऐसे में मुझे यहाँ पे पॉइंट फोर जीरो रखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर मैं पॉइंट वन जीरो रख दूंगा, ठीक है। मुझे नहीं चाहिए इस कीवर्ड पर व्यू, तो मैंने इस पर पॉइंट वन जीरो रख दिया। और इस पर इससे नीचे में अगर मुझे मिलता है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, इससे इतना सस्ता अगर मुझे मिल जाता है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पीएचपी वेब होस्टिंग, गाइस मैंने बताया वर्डप्रेस के बारे में, पीएचपी वाले कीवर्ड में मुझे व्यू चाहिए ही नहीं, तो मैं सिर्फ पांच पैसे रखूंगा यहाँ पर, ठीक है। मुझे सिर्फ पांच पैसे में अगर व्यू मिलता है तो ठीक है, नहीं मिला तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से जो वीडियोस आपके, जो कीवर्ड आपके लिए जरूरत नहीं है आपको, उन सब की आप कॉस्ट कम कर दो, ठीक है। जैसे वेब होस्टिंग फ्री, अब मैं चाहता हूं कि इसमें मुझे सिर्फ पॉइंट जीरो थ्री इतने में व्यू मिलने चाहिए, और अगर नहीं मिलता है तो कोई बात नहीं, मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। इस तरीके से आप इसे कम करो तो ऐसे में क्या होगा, जिन keywords पर आपको व्यू मिलने चाहिए उन पर आपको मिल भी जाएंगे और फालतू के keywords पर आपका पैसा ज्यादा कटेगा भी नहीं। तो इस तरीके से जब फाइनली ओवरऑल सब कुछ देखोगे तो आपका जो सीपीसी, जो मैक्सिमम सीपीसी रहेगा, पांच पैसे में चार दिन आपके ऐड को चलने देना, उसके बाद आपको पांच पैसे में एक व्यू मिलना शुरू हो जाएगा। तो गाइस ये था पूरा प्रोसेस जिससे कि आप एक प्रॉपरली एड रन कर सकते हो। कोई भी एड, जैसे अभी आप देखोगे तो मुझे इक्कीस पैसे में व्यू मिल रहे हैं यहाँ पर, लेकिन ये कैंपेन मैंने कल शाम को बनाया, अब ये पांच दिन चलेगा तब तक जाके ये नीचे होगा, ठीक है। पहले यहाँ पर ये तेईस पैसे थे, जैसे अभी ये वीडियो यहाँ पर सत्ताईस पैसे दे रहा था ना, वैसे ये शुरू हुआ था तेईस पैसे में और अभी इक्कीस पैसे में दे रहा है व्यू मुझे। अब देखना ये चार पांच दिन बाद ये मुझे छह पैसे में व्यू देना शुरू कर देगा, ठीक है। तो तब तक मुझे इस कैंपेन को चलाना है, नहीं चलाऊंगा तो ये इतने में देता रहेगा, ठीक है। तो मुझे कंटिन्यूअसली इसको चलाते रहना, तभी जाके ये कम होगा, नहीं तो ये कम नहीं होगा। तो आपको भी पहले दिन में सस्ते व्यूज नहीं मिलेंगे, आपको दो तीन दिन लगेंगे उसको सस्ता व्यू होने में, ठीक है। जितने ज्यादा आपको क्लिक्स बनेंगे, ये परसेंट आप देख लेना, जितना ज्यादा परसेंट होगा उतना ही आपके कम पैसे लगेंगे, ठीक है। इस बात को आप हमेशा ध्यान रखना। शुरू में आपको ऐसा लगेगा कि यार परसेंट ज्यादा है फिर भी ज्यादा लग रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। शुरू में एक ही तो क्लिक मिला है इस पे, तो उस हिसाब से तो ये परसेंट आपको ज्यादा ही दिखेगा, क्योंकि तेरह जनों के सामने ये वीडियो गया। अब यहाँ पर देखिए सात हजार जनों के सामने गया और उसमें से तीन सौ चौवालीस क्लिक मिले, तब तो परसेंट कम ही रहेगा ना, ठीक है। ये परसेंट अब जितना बढ़ेगा, ठीक है, फाइव परसेंट सिक्स, वैसे वैसे ये चीजें कम होती जाएगी, ठीक है। तो तीन चार दिन आप ऑब्जर्व करो अपने एड्स अकाउंट को, तब आप समझ में आ जाएगा आपको, क्योंकि मेरे यहाँ पर बहुत सारे कैंपेन्स हैं जिनको अगर मैं आपको डिटेल में बताऊंगा तो आप देख सकते हो। यहाँ पर मैं ऑल टाइम कर देता हूँ, मेरे कितने कम पैसों में मुझे व्यू मिला। अब आप देखो नौ पैसे में व्यू मिले, सात पैसे में मिले, आठ पैसे मिले, बारह पैसे मिले, ये देखिए तीन पैसे में भी व्यू मिला है, पंद्रह पैसे में व्यू मिला है, उन्नीस पैसे मिला है, नौ पैसे मिला, बारह पैसे मिला, सोलह पैसे मिला, बीस, दस पैसे मिला, आठ पैसे मिला, बीस पैसे, मतलब सब कम में मिले, क्योंकि ये लंबे लंबे चलाए मैंने इन कैंपेन्स को, बहुत लंबा चलाया, इस वजह से मुझे इतने कम पैसों में व्यूज मिले। ओके गाइस, तो सारी चीजें आपने देख ली है यहाँ पर। तो अब आप सिंपली क्या करो, अपना कैंपेन क्रिएट करो और चार पांच दिनों से रन करो, जिस तरीके से मैंने बताया वो सारी चीजें आप उस तरीके से करो, आपको पता चल जाएगा। और keywords निकालने का मैंने आपको बताना रह गया, सिंपल सी बात है, हम यहाँ पर आएंगे, इधर setting का ऑप्शन है, यहाँ जाएंगे और नहीं टूल्स के ऑप्शन में जाना है और कीवर्ड प्लानर में जाना है। आपको जो भी कीवर्ड चाहिए, अब जैसे कि मान लो ये वाला कीवर्ड है मेरा, इसको मैं कॉपी कर लूँगा यहाँ से, और ये जो कीवर्ड प्लानर मैंने यहाँ पर ओपन किया था, यहाँ पर आऊँगा और इधर इसको पेस्ट कर दूंगा और एंटर मार के नीचे गेट रिजल्ट्स पे क्लिक कर दूंगा, आपको मिल जाएंगे यहाँ पर सारे keywords. ठीक है, ये सारे keywords आपको मिल चुके हैं यहाँ पर। अब हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर देंगे और यहाँ पर आप इसे सिलेक्ट करके सेलेक्ट ऑल वन टू वन फाइव पे सिलेक्ट कर देना, तो सारे सेलेक्ट हो जाएंगे। और जैसे ही सारे सेलेक्ट हो जाए तो राइट साइड में आपको ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड कीवर्ड आइडियाज। ठीक है, इस पर क्लिक जैसे ही करोगे आपको सीएसवी और गूगल शीट पूछेगा, आपको सीएसवी पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपका हो जाएगा डाउनलोड। ये अभी आ गया और देखिए आ चुका है यहाँ पर कीवर्ड, और एक्सेल शीट में अभी ओपन कर दूंगा तो आप देख पाओगे एक्सेल शीट में आपका सारा कीवर्ड जो भी आपने अभी डाउनलोड किया है ये सारे यहाँ पर आ गए। तो इन सभी को आपको वैसे ही सेलेक्ट करना है और वहां लाके आप पेस्ट कर सकते हो। तो इस तरीके से आपका कीवर्ड रिसर्च भी हो जाएगा। ओके गाइस, तो फाइनली मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। मैंने सारी चीज़ें यहाँ पर कवर कर ली है, सारे वीडियोस के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, और वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना यार, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों उम्मीद है आपको हर चीज़ समझ में आ गई है।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि इससे मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।